खबर पंचुकुला से है हर्याना के राशपाल बंडारू दत्तात्रे ने पंचुकुला के इंद्रधनुष ओडिटोरियम में अंतराश्टी ओलंपिक दिवस पर आउजीत समारों में खिलाडियों को राजीम के सरुष्रेश्ट भीम अवार्ड से समानित किया इस मौके पर भारत को दुनिया का सिर्मौर बनाने में हर्याना के खिलाडियों का एहम योगदान है सरकार की निती खेल निती युवाओं के लिए बड़ी कारगर सिद्ध होई है इसमें युवाओं को नगत पुरुसकार के साथ साथ नौकरियां भी प्रदान की जा रही हैं प्रदेश अवार्टरियों को दराश्टी ओलंपिक दीवस की बढ़ाई देते हुए कहा कि खिलाडियों को मेडल जीते ते समय जो खुशी होती है उसे ज्यादा खुशी अवार्ड लेते वक्त होती है अर्जुन अवाड वाभीम अवाड से सम्मानित होना गवरों की बात है अगर हम सारी साल मेहनत करते रहें सारा साल प्रैक्टिस करते रहें और कम्पिटिशन ना खेलें तो हम कभी भी अपने गूल को अचीव नहीं कर पाएंगे इसलिए ब्लॉक लेवल पर डिस्टिक लेवल के उपर जोन लेवल के उपर और स्टेट लेवल के उपर टोनामेंट होते रहेंगे होंगे और इसी तरज पर जिस तरज पर खेलो हर्याना और खेलो इंडिया हुआ है जिससे की हमारे खिलाडी आगे बढ़े और साथ ही में कुछ ऐसी गेमें हैं जिसमें हम बहुत अच्छे हैं चाहे वो रैसलिंग हो, बॉक्सिंग हो, होकी हो, कबड़ी हो, हैंडबॉल हो, ओलीवोल हो लेकिन इसके इलावा भी कुछ ऐसी गेम हैं जिसमें हमें इंप्रूव्मेंट की जूरत है देश में आज हर्याना को खेलों का पर्याए समझा जाने लगा है देश के किसी भी बाग में, यदि खेलों पर कोई चर्चा होती है तो सबसे उपर हमारे प्रदेश हर्याना का ही नाम आता है जबकि ओलम्पिक, राष्ट मंडल और कोई भी अंतर राष्ट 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 की खेल प्रदियों की ताह होती है तो देश की रेटिंग एजन्सिया खार्यानी की ओर देखती है इसके लिए मैं आप सभी को बड़ाई देना चाहता हूँ खबर चंडीगड से है मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने गुरुवार कुसंत कबीर कुटीर में प्रदेश के स्थानी नगर निकायों के नव निर्वाचित चेर परसंस को संबोधित किया मुख्यमंत्री ने इस औसर पर उपस्थी सभी चेर परसंस को निर्वाचित होने पर बधाई दी और पारशदों विधायकों वा संगठन के लोगों से परामर्श करके विकास कारियों को आगे बढ़ाने के टिप्स दिये उन्होंने ये भी पताया कि जल्दी चंडीगड में सीम हाउस पर ऐसी व्यवस्था बनाई जाएगी जिससे नगर निकायों के प्रतिनिधी अपनी समस्या को लेकर मार्दर्शन ले सकेंगे उन्होंने कहा कि प्रदेश में पहली बार नगर निकायों के चेर परसंस का सीधा जन्नता द्वारा चैन किया गया है ऐसे में भी पार्शिदों से ताल्मिल बना कर पिछड़े शेत्रों का प्रात्मिक्ता के आधार पर विकास करें और जन्नता के पेक्षाओं पर खरा उतरने का प्रयास करें खबर चंडिगर से है अर्याना जल संसाधन प्राधिकरण के चेर परसं केशनी आनंद अरोडा ने उपचारित अपशिष्ट जल के फिर उप्योग पर बल देते हुए सम्मंदित विभागों के धिकारियों को निर्देश दिये की ट्रीटेड वेस्ट वाटर पॉलिसी दो का सकती से पालन किया जाए हर्याना सरकार ने हाल ही में हर्याना जल संसाधन प्राधिकरण अदनियम 2020 में संशोधन किया है ताकि प्राधिकरण को सरकार को चारित अप्शिष्ट जल निती को लागू करने की शक्ति प्रदान की जा सके हर्याना जल संसाधन प्राधिकरण की चेर परसन केशनी आनंद अरोडा ने गुरुवार को हर्याणा निवास चंडीगड में बैठक की एक और खबर चंडीगड से है हर्याणा के मुख्य सचीव संजी कौशल ने गुरुवार को चंडीगड में जेलों में फैर सेफटी आडिट को लेकर बैठक की उन्होंने कहा कि मुख्यमत्री मनोहर लाल के निर्देशा नुसार प्रदेश के सभी सरकारी भवनों जैसे लगू से चिवाले भवनों नागरिक अस्पतालों चिकित्सा महाविद्यालियों नगर निकायों और जेल भवनों में आग से बचाओगी घटनाओं के सभी प्रबं बनाए जाए हर्याना की जेलों को आग की घटनाओं से सुरक्षित रखने के लिए नैशनल विल्डिंग कोड के अनुरूप फैरिंग फैटिंग स्कीम बनाए जाने की बात कही